कि यह लो फ्रैंड यूआ कंप्यूटर अक्याइडमी चैनल में आपका स्वागत है जैसा कि आपको मालूम है कि मैंने पिछले सेमिस्टर डीसी और पीजी डीसे के वीडियो यूटूब में अपलोड किया था सेकेंड सेमिस्टर के भी वीडियो मैंने आज से अपलोड करना स स्टार्ट कर जिया है तो आज से मैं सेगेंड समिस्टर में IT ट्रेंड DCA वालों का आज इस वीडियो में कॉस्टन रहेगा यूनिट वन का तुकि DCA और PGDCA में जो IT से पहले हरे यहां पर आपको उशन का जो है अंसर आपका यह है कि multimedia क्या होता है इसके बारे में आपको जानकारी होना से बना हुआ है किसे मीडिया मल्लब होता है अनेक और मीडिया मल्लब होता है आपका साधन तो ऐसा सिस्टम जिसमें अनेक साधन हो जैसे कि यहां पर आपका जाएगा अब मल्टी मीडिया है ना तो मल्टी मीडिया मल्लब क्या हो गया दो सब्दों से तो मिलकर बना है आपका मल्टी मल्दब अने, मीडिया मल्दब साधन, तो अने, साधन, तो यहाँ पर आ जाएगा, चुकि की मल्टी मीडिया क्या होता है, एक साधन होता है, किसका, देखो, टैस्ट, आडियो, आडियो, वीडियो, इमेज, और एनिमेशन, और एनिमेशन, का एक समू होता है, का एक समू होता है, बात करें, मल्टी मीडिया की, तो आपको समझ में आगए, कि जिसमें, एना, ऐसे साधन, जिसमें क्या-क्या रहेंगे, आपके टैस्ट, आडियो, वीडियो, एनिमेशन, इनके समू को मल्टी मीडिया का जाता है, जैसे आपका एक मुवाइल होता है, अपने इसके एक्जाम्पल के तौर पर ले लें, कि भाई, मुवाइल जो है आपका, क्या, मुवाइल, आप बोलते हों कि मेरा मुवाइल, ज इनका एक समू होता है, तो उसको क्या बोला जाएगा, मल्टी मीडिया, अब मल्टी मीडिया का जो यूज होता है, आपका कहां पर होता है, जैसे कोई भी जानकारी है, इन्फॉर्मीशन, इन्फॉर्मीशन को रोचक तरीके से दिखाने के लिए मल्टी मीडिया का यूज क एजूकेशन में हो रहा है, इंटर्टैन्मेंट्स के रूप में हो रहा है, मल्टी मीडिया का यूज, ठीक है, अब मल्टी मीडिया यूज करने के कुछ हाड़वेर और सौप्ट्वेर है, यहां बरा जाएगा आपका मल्टी मीडिया, मल्टी मीडिया को उप्योग करने के ल यह हाड़्वेयर और सॉप्ट्वेयर की अब सकता होती है क्या होती है आपके हाड़्वेयर हाड़्वेयर और सॉप्ट्वेयर की अब सकता पड़ते हो हाड़्वेयर क्या क्या जाएंगे आपके यहां पर जो हाड़्वेयर रहेंगे देखो आप कोई भी multimedia फाइल बनाओगे तो उसमें आपको कुछ hardware और software की अब सकता पड़ेगी तो hardware कौन से रहेंगे यहाँ पर मैंने बहुत दिया hardware कौन कौन से हैं आपके hardware तो पहला hardware आपका यहाँ पर cd या dvd drive लगेगा दूसरा चीज आपका यहाँ पर क्या लगेगा इसमें headphone लगेगी या microphone headphone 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 या आप end बोल सकते हैं यहाँ पर microphone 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 की अब सकता पड़ेगी तीसरा चीज आपका क्या जाएगा यहाँ पर hardware में और क्या लगेगा आपका monitor आजाएगा monitor monitor आजाएगा चोथा चीज क्या लगेगा आपको यहाँ पर sound card आवस्या group से लगेगा आपका sound card ठीक और आपका आजाएगा यहाँ पर पांचमा चीज आजाएगा speaker आजाएगा क्या जाएगा speaker speaker यह आपके यहाँ पर hardware रहेंगे ना जो कि multimedia को यूज करने के लिए यूज किये जाएगे और कुछ software रहेंगे यहाँ पर software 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 में आपका कौन कौन सा लगेगा भाई जैसे आपको photo बगेरा editing करना है image तो इसके लिए आपको आजाएगा Adobe Adobe Photoshop Photoshop आजाएगा दूसरा चीज आपको क्या जाएगा यहाँ पर Adobe Photoshop के लावा flash आजाएगी क्या जाएगी flash flash आजाएगी तीसरा चीज आपको आजाएगा यहाँ पर window media player जैसे आपको multimedia में कोई video चलाना है video है animation लगाना है तो उसके लिए आपको media player आजाएगा window media player media player ठीक है ऐसे आजाएगा आपका window movie maker आजाएगा जिससे आप movie बगेरा editing कर सकते हो movie maker movie maker maker और एक आजाएगा max यह भी software होते है तो यहाँ पर आपको दो चीज कि आप सकता पड़ेगी multimedia को चलाने के लिए या use करने के लिए hardware और software ठीक है अब इसके बाद आपका आजाएगा कि multimedia का जो use है आजकल ना cable business में किया जा रहा है बलकि education शेत्र में घरों में सभी जगा entertainment के रूप में आपके घरों में यूज किया जा रहा है multimedia फिर आपका जाएगा next यहाँ पर आपको multimedia के बारे में इतना ही बतातना है फिर आजाना है आपके multimedia के component एवम elements तो इतना screenshot लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं तो आपने यहाँ बार screenshot ले लिया होगा अब आते हैं हमारे multimedia के कुछ components एवम elements तो बात करें यहाँ पर components की components एवम elements चीक है तो यहाँ पर आपके तत्त्त एवम aware होता है यह तो पहला आपका यहाँ पर जैसे मैंने बताया थी कि multimedia जिसका sum होता है जैसे किस-किसका sum है यहाँ पर test पहला इसमें जाएगा test दूसरा जाएगा इसमें image image तीसरा जाएगा sound चीक चौथा जाएगा आपका यहाँ पर animation पाच्मा आजाएगा आपका यहाँ पर audio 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 और चटबा जाएगा आपका वीडियो यह आपके यहाँ पर component एवं element है अब इनके बारे में आपको यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा डेटेल देना है कि test क्या होता है तो test क्या होता है आपका देको test जैसे आप कुछ भी चीज entertainment में आता है या advertisement आपका होता है तो कोई भी चीज आप test के द्वारा क्या करोगे किसी भी चीज की information को दरसाने के लिए test का यूज क्या हो जाएगा आपका information को दरसाने के लिए test का यूज किया जाता है अब जब आप computer में जो test यूज करते हो तो वो निम्न प्रकार के test यूज करते हो है test के जो प्रकार होते है computer में एक आजाएगा आपका साधारान test साधारान test इसको simple test भी बोला जाता है क्या बोला जाता है simple test दूसरा जाएगा आपका यहाँ पर simple के बाद आजाएगा hyper test आजाएगा क्या आजाएगा आपका hyper test तीसरा आजाएगा आपका doc और चोथा आजाएगा आपका .pdf ठीक है यह यहाँ पर आपके test के प्रकार होते हैं test के प्रकार में पहला है simple test इसको बूला जाता है .txt simple test मलब क्या होता है आप किसी भी test editor में जो simple test लिखते हो जैसे आप notepad ले लो तो notepad में जो आप test लिखते हो notepad notepad में जो हम कुछ भी यहाँ पर लिखते हैं वो आपका simple test होता है simple test में ना तो आप editing formatting नहीं कर सकते हैं में और इसम्ताहिकर सकते ज सब्रेसलिकों टैस्सक्राइव जेसे नोटपएड भाइड टेफोर्ट भ्लैक लिए यह क्या होता है इसी इसीक्टीक्टल सूरिय और डोट पर्मेंट मैं होता है उसेセ्टाइस पासेडिस लिखते सीए, यह चाहिए है फिर बात करें हाइपा टैस्ट तो हाइपा टैस्ट क्या होती है वैब पेज वाली वैब पेज होते हैं वैब पेज्ट तैयार करते हो इसको को HTML भासा में लिखा जाता है किसमें HTML भासा में आगे चल करके मैं आपको इंटरनेट बैब डिजाइनिंग में HTML भासा भी बताऊंगा जाबा स्क्रिप्ट और CSS इन तीनों की कोडिंग भी बताऊंगा तो आपका जाएगा जो भी टेस्ट या जो भी फाइल आप MS Word में बनाते हो किसमें MS Word में बनाते हो है ना तो यह इसको बोला जाता है format test क्या बोला जाता है format अब format क्या बोला जाएगा यहाँ पर जो आपका MS Word है यहाँ पर इसको format test भी बोला जाता है है क्या बूले जाता है format test ठीक है format test का मलब होता है इसमें आप editing का work कर सकते हो किसका editing जेशे color बगेरा लगा सकते हो आप इसमे color कर सकते हो कोई style लगा सकते हो स्टाइल से लगा सकते हूं तो यह सब क्या क्या लाता है आपका फॉर्मी टेस्ट पुल मिला के आपको यहां पर जो MS Word के द्वारा आप टेस्ट लिखते हो उसके बारे में बताना है फिर रजाएगा आपका डॉट सब्सक्राइब का पूरा नाम क्या होता आपका एक स्थान से दूसरे स्थान तक भीषते हो तो और में कहलाता है यहां पर टैस्ट के आपका पूरा होता है नाच ओधोwww इमइज इमीज कि बात करें तो एमेज किया होती है एक ग्राफिक्स फाइल होती है ग्राफिक्स मनलब क्या होता है जैसे आप फोड़ बनाते तो उसको graphics बोला जाएगा, क्या बोला जाएगा, graphics, तो image कुल मिला करके आपकी एक graphics फाइल से, जिसका use, multimedia को, multimedia को एक अच्छे तरीके से दिखाने के लिए किया जाता है, अब image आपकी दो प्रकार की होती है computer में, पहली image आती है, bitmap, bitmap, और दूसरी आती है, vector, vector, तो bitmap क्या होती है, bitmap image जो pixel की सहाइटा से बनाया जाता है, किसकी pixel की सहाइटा से जो image बनती है, उसे bitmap image कहा जाता है, जैसे कोई भी image आपकी क्या हो बनती है, तो वो कुछ horizontal और vertical लाइनों, ऐसे मिलकर बनती है, तो horizontal और vertical लाइनों से मिलने के बाद जो एक क्या होता है यहाँ पर यह dot बनता है इसको pixel कहा जाता है क्या कहा जाता है pixel है ना मतलब जो भी आप पुलमलागर के जैसे mobile है आपका mobile के द्वारा फोटो capture करते हो तो वो कौन सी कहलाती है आपकी bitmap image रहती है ठीक है bitmap image होती है फिर आती है vector image तो vector image जो लाइनों की सहायता से बनती है जैसे आप MS painting है आपकी painting के द्वारा जो भी image बनाते हो और उसमें अलग से color फिल करते हो तो वो आपकी vector image कहलाती है ठीक है यहाँ पर यह समझ में आप जाएंगे फिर next आता है आपका sound क्या आता है sound sound क्या होता है sound sound मतलब आपका कोई एक अर्थ पूर्ण speech जैसे हम कोई speech देते हैं तो उसका कोई अर्थ निकलना चाहिए उसको बोला जाता है sound अर्थ पूर्ण speech sound है यह सबसे महत्पूर्ण element होता है आपके multimedia का ते आप जैसे projector में आप क्या गरते हो कोई भी अर्थ पूर्ण तो sound का use किया जाता है animation क्या होता है किसी भी तत्तों को जैसे आपका video है कोई image है तो इसको जीवांत रूप से जीवांत जीवांत रूप से दिखाने के लिए animation का use किया जाता है जीवांत मतलब हलता डिलता हुआ नजर आना चाहिए तो वो क्या क्या लाता है animation क्यालाता है बात करते हैं audio की audio क्या होता है आपका audio वही है अर्थ पूर्ण speech है ना audio ठीक है अब बात करें यहाँ पर वीडियो की तो वीडियो क्या होता है कोई भी आप जब multimedia बनाते हो तो कोई भी कल्पना या कोई भी घटना के रूप में जो आपका वीडियो रहेगा वो वीडियो कहलाता है ठीक है animation में थोड़ी सा आपका है आपका 2D और 3D animation आता है 2D मलब होता है आप किसी भी image को क्या करते हो दो एंगल से देखते हो 2D मलब होता है 2D dimension 3D dimension तो 2D में आप किसी भी picture को दो एंगल से देख सकते हो front से या left या right 3D को आप कितने एंगल से देख सकते हो तो यहाँ पर केवल आपको इस question में इतना ही लिखना है ठीक है अब आपका next वीडियो में मैं आपको next question समझाऊँगा ठीक धन्यवाद